हिंदु धर्म में हर्याली तीज का विशेश महत्व है शादी शुदा महिलाएं अपने उत्तम संतती और सौभागी के लिए व्यावरत रखती हैं हर्याली तीज माता पारवती और भगवान शिव के मिलन का दिन माना जाता है पौराणिक मानिताओं के अनुसार स्रावर मास के शुकल पक्ष की तरतिया तिथी को भगवान शिव और माता पारवती का मिलन हुआ था इसलिए इस दिन को हर्याली तीज के रूप में मनाये जाता है बता दें कि हर्याली तीज वाले दिन जहां सुहाग निस्त्रिया अपने सौभागय और घर की सुक सम्रद्धी के लिए वरत रखती हैं वही कुवारी लड़किया अपने मन्चाहे वर के लिए इस दिन का वरत रखती हैं लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि हर्याली तीज के वरत में आपको भूल कर भी किन गल्तियों को नहीं करना चाहिए और साथ इस वरत को रखते समय किन नियमों का पालन करना चाहिए हर्याली तीज का वरत निर्जिला किया जाता है अगर आपने एक बार यवरत शुरू कर दिया तो इसके बाद आपको अन्य जल ग्रहन नहीं करना चाहिए दूसरा नियम है कि आपको इस वरत को शुरू करने से पहले अपने बालों को अवश्य धुल लेना चाहिए तीसरा नियम है कि अगर आपने एक बार इस वरत को उठा लिया है तो आपको इसे बीच में नहीं छोड़ना चाहिए आपको हर साल इस वरत को पूरे विधी विधान से करना चाहिए यदि आप इस वरत को छोड़ना चाहती है तो पूरे विधी विधान से इसका उध्यापन क बता दे कि इस दिन आपको रात्री जागरन करना चाहिए और पूरे दिन मन में भगवान का ध्यान करते रहना चाहिए इस वृत की पूजा को प्रदोश काल में ही करना चाहिए यानि की सूरज ढलने के बाद ही शिव भगवान और माता पारवती की पूजा करनी चाहिए छटा नियम है कि इस दिन बालू या फिर काली मिट्टी से शिव पारवती और गडेश जी की प्रतिमा अपने हाथों से बना कर ही उनकी पूजा करनी चाहिए इस पूजा में भगवान की मूर्ती या उनकी तस्वीर की पूजा नहीं करनी चाहिए सुहाग के पिटारे में सुहाग की सारी वस्तु में रख कर माता पारवती को अरपित करनी चाहिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही इसी तरह की अन्य जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ